गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? Welcome है आपका यूट्यूब के PVRstudy channel पे। आ जाइए भाई, फटाफट जुड़ जाइए, शेयर कर दीजिए सब में, ठीक है। आ जाइए फटाफट। हमारी जो लास्ट की क्लासेस थी, हम लोग साइटोलॉजी में पढ़ रहे थे। साइटोलॉजी में हमने शुरू कर दिया था भाई सेल्स ऑर्गन्स, यानी सेल्स के पार्ट कौन कौन से होते हैं ना। साइटोलॉजी बेसिकली क्या होती है? About to study of cell, cells की स्टडी जिसमें की जाती है उसको साइटोलॉजी कहते हैं। और हमने इसमें शुरू कर दिया था, लास्ट टॉपिक पे हमने देखा था, लास्ट लेक्चर में हमने क्या देख लिया था भाई, हमने देखा था जो सेल्स के पार्ट हैं उसके बारे में स्टडी की थी। तो आगे हम उसी को कंटिन्यू करेंगे वीडियो को। तो आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है, जिसका नाम है न्यूक्लियस, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सेल्स का सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होता है, जिससे बहुत सारे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो जो लोग भी जुड़े हुए हैं फटाफट शेयर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। कैसी लग रही है भाई आप लोगों को वीडियो, तो इसी बात पे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। आइए चल ठीक है, शुरू करते हैं हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए अपने टॉपिक पे आते हैं। चलिए, क्या हमने, क्या हम बता रहे हैं आपको, पार्ट नंबर ये हमारा हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन हो जाएगा। और यहाँ पर हम लिखेंगे, हमारा टॉपिक रहेगा थर्ड सेल ऑर्गन में, जिसको, जिसका नाम है क्या, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस हिंदी मीडियम वाले क्या लिखेंगे इसको, केंद्रक, ठीक। कितने सारे क्वेश्चन केंद्रक से आए हैं। चलिए पहले हम एक पिक्चर्स आपको दिखाएं बना के। ये हमारी एक एनिमल सेल है। मैं एनिमल सेल्स के बारे में ज़्यादातर भाई स्टडी कर रहे हैं हम लोग, तो एनिमल सेल्स से भी दिखाऊंगा आपको, ठीक है। कोई मित्र हमको ये नहीं कहेगा कि सर प्लांट सेल भी बना के दिखाइएगा। तो एक हमने एनिमल सेल बना दिया, ये हमारी एनिमल सेल हो गई। ये भाई बन जा, हाँ बन गया। और ये बीच में हमारा ये पार्ट हो गया। इसी पार्ट को हम क्या नाम देते हैं, न्यूक्लियस। ओके, क्लियर हुआ। इसी पार्ट को हम न्यूक्लियस नाम देते हैं। हम इसी के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। आइए पहला पॉइंट आप लिखेंगे इसमें कि it's consist of centre of cells, यह सेल्स के सबसे बीच में पाया जाता है। इसमें लिखेंगे इट्स, पहला पॉइंट आप इसमें लिखेंगे it's consist of centre of cell, कोशिका के मध्य में पाया जाता है यह।
कोशिका के मध्य में मध्य में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है भाई ये? कोशिका के एकदम बीचों बीच में पाया जाता है, ठीक है। पहला पॉइंट इससे ये पूछेंगे, ठीक है। दूसरा लिखेंगे आप इसमें, it is it is a largest part of cell. क्या लिखेंगे हम इसको? यह है कोशिका का सबसे बड़ा सबसे बड़ा भाग है। क्या हमने बताया भाई? यह कोशिका का सबसे बड़ा भाग है, ठीक है। It is the largest part of cell, ठीक। यहाँ से इतने पार्ट आते हैं, ठीक है। सेंटर में होता है, कोशिका का सबसे बड़ा पार्ट होता है। एक चीज़ आप लोग और जाननी चाहिए आपको कि अगर हमारी एक सेल है, इसको हमने क्या नाम दिया भाई? सेल मेम्ब्रेन दिया नाम, सेल मेम्ब्रेन। और इसके अंदर एक फ्लूइड होता है जिसको हम क्या कहते हैं? प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। इसके अंदर एक फ्लूइड होगा न्यूक्लियोप्लाज्म, इसके अंदर जो है एक और होगा न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस होगा, ठीक। इतने सारे पार्ट्स यहाँ रिलेटेड होंगे। इसमें कुछ अलग टाइप के स्ट्रक्चर्स दिखेंगे, ऐसे ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखेंगे, जिसको हम क्या कहते हैं? क्रोमेटिन, ठीक। इतनी चीज़ें यहाँ से पूछी जाएंगी। क्लियर हुआ? क्रोमेटिन इसके मध्य में पाया जाता है, न्यूक्लियस इसके मध्य में पाया जाता है, न्यूक्लियस के अंदर वाली पार्ट है, ठीक। और इस वाल को जो हम क्या कहते हैं, इस वाल को जो एक वाल बनी है न्यूक्लियो, न्यूक्लियोप्लाज्मा हो गया, न्यूक्लियो मेम्ब्रेन, क्या नाम देते हैं हम इसको? न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, ओके। क्या बताया हमने? इसके बाहर, बाहर जो दीवार होती है उसको क्या कहते हैं? न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, ठीक। तो इतने सारे क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। तो क्या होता है, सबसे बड़ा पार्ट होता है, ये क्लियर हुआ, ठीक। इसमें क्या और क्या होता है? It's surrounded by nucleus membrane. यह किससे घिरा होता है लिखेंगे आप लोग, यह है न्यूक्लियस मेम्ब्रेन से घिरा होता है, यानी न्यूक्लियस दीवार से, से घिरा होता है। क्या बताया मैंने, ये इसके बाहरी कवर, बाहर में क्या पाई जाती है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन पाई जाती है। ठीक, सबसे बड़ा पार्ट होता है, बिल्कुल सेंटर में होता है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन से यह घिरा हुआ पार्ट होता है। ठीक, अब आते हैं इसके बारे में, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। तो क्या पाई जाती है, पहला पॉइंट हमने क्या पाया जाता है, इसके अंदर क्या पाई जाती है, न्यूक्लियोप्लाज्म। क्या पाई जाती है इसके अंदर भाई, न्यूक्लियोप्लाज्म। ठीक है, न्यूक्लियोप्लाज्म एक फ्लूइड होता है जिसको हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म। ठीक है, एक फ्लूइड होता है, ठीक है, उसको हम क्या नाम देते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म। इसके अंदर क्या होती है, एक फ्लूइड होती है जिसको हमने न्यूक्लियोप्लाज्म दिया। उसमें एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, thread like, thread like structure also present in center is known as chromatin. बीच में एक धागे नुमा स्ट्रक्चर होता है जिसको हम क्या नाम देते हैं, क्रोमेटिन। इसमें एक धागे नुमा संरचना होती है जिसे हम क्रोमेटिन कहते हैं। ओके, क्या कहते हैं उसको हम लोग, क्रोमेटिन कहते हैं। चीज़ें क्लियर हुई। पूछा जा सकता है आपसे कि क्रोमेटिन कहाँ होता है, तो आप पूछें, बताएंगे न्यूक्लियस के अंदर ही क्रोमेटिन होता है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे लार्जेस्ट या सबसे बड़ा पार्ट कौन सा होता है सेल का, तो आप न्यूक्लियस को टिक करेंगे। ठीक है, इतने क्वेश्चन आपसे पूछा जाएंगे। अब आता है भैया हमारा ये न्यूक्लियोलस, इसका काम क्या होता है, इसके बारे में हम बता दें। न्यूक्लियोलस का मेन काम क्या होता है भाई, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस का मेन काम क्या होता है, it's help in cell division. क्या काम करता है भाई, यह है सेल डिवीजन या कोशिका विभाजन को शुरू करता है। शुरू करना यानी इनिशिएट करता है। It's help in the cell initiate of the cell division, cell शुरू करता है। दिख रहा है आप लोगों को क्या करता है? It's help in the it's initiate the cell division. क्या करता है? कोशिका विभाजन को ये स्टार्ट करता है, शुरुआत करता है। ठीक है, क्लियर हुआ आपको? ठीक, इतने सारे क्वेश्चन यहाँ से पुटअप किए जाएंगे। अब ये क्रोमेटिन क्या होता है भाई? क्रोमेटिन ही जाओ आगे चल के क्या बना देता है, इसके अंदर एक फ्लूइड होता है जिसको हमने क्या नाम दिया, न्यूक्लियोप्लाज्मा, या फिर उसी को क्या काम नाम देते हैं, न्यूक्लिक एसिड। फिर या तो हम उसी को क्या नाम देते हैं, न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, और इसी क्रोमेटिन से क्या बनता है आगे चल के हमारा जेनेटिक मटेरियल, जिसको हम डीएनए या फिर आरएनए नाम देते हैं। ठीक, किससे बनता है हमारा? क्रोमेटिन से ही हमारा जेनेटिक मटेरियल डीएनए फिर या आरएनए बनता है। और ये कहाँ होते हैं? Nucleic acid. Nucleic acid कहाँ पाया जाता है? हमारे केंद्रक के अंदर, जिसको हम न्यूक्लियोप्लाज्मा या ठीक है, ठीक है नाम देते हैं दूसरा, या फिर उसको हम क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। ठीक, क्लियर हुई आपको चीज़ें? ठीक, अब बात यह आती है भाई केंद्रक किस सेल में पाई जाती है और किस सेल में नहीं पाई जाती है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, तो ये इसको भी मैं क्लियर कर देता हूँ। तो जो हमारी आरबीसी होती है, आरबीसी में क्या होती है? एब्सेंट होती है, एब्सेंट होती है। अब आरबीसी में एब्सेंट कैसे होती है? चलिए ठीक, मैं दिखा देता हूँ भाई। आरबीसी की एक कोशिका मैंने बनाई, ये कुछ इस टाइप्स की बनेगी ऐसे। तो इसमें कभी भी आप देखेंगे हमारी केंद्रक नहीं होता है। ठीक है, ये आरबीसी की सेल्स हैं, उसमें केंद्रक नहीं होती है। दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे, एक चीज़ और होती है उसमें भी ये केंद्रक नहीं होता, उसको क्या कहते हैं हम लोग, इसमें एब्सेंट होती है पहला। एक और होता है दूसरा प्लांट सेल में, जिसको हम कहते हैं फ्लोएम। फ्लोएम, फ्लोएम में एक होती है sieve tube, sieve, sieve cell, इसमें भी क्या होती है, एब्सेंट होती है। ये क्या करती है, सीव टेल क्या, सीव सेल क्या काम करती है, क्या करती है, जो हमारा फूड होता है उसको ट्रांसपोर्ट करती है, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड, Port of food, ठीक, यानी फ्लोएम मीन्स क्या होता है, फ्लोएम, फ्लोएम फा से आप याद रखिएगा ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड्स, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये एब्सेंट होती है, कहाँ पर, आरबीसी में, और कहाँ पर होती है भाई, केंद्रक, यानी कंप्लीट, ये हमारा जो ये वाला पार्ट होता है इसको, ये किस में एब्सेंट होता है, आरबीसी में एब्सेंट होता है। फ्लोएम के सीव टेम, सीव, सीव सेल होती है, इसको हिंदी में भी सीव सेल ही कहते हैं, और फ्लोएम को भी हिंदी में फ्लोएम ही कहा जाता है, ठीक है। तो आरबीसी में एब्सेंट होती है, आरबीसी कहाँ पाई जाती है, हमारी रुधिर में पाई जाती है, ठीक है। तो रुधिर कोशिकाओं में जो आरबीसी होता है उसमें एब्सेंट होता है, ठीक। फ्लोएम के सीव टेल में भी एब्सेंट होता है, केंद्रक एब्सेंट होता है। कुछ एनिमल्स होते हैं उनके भी सेल्स में मतलब ये नहीं पाया जाता, जैसे कि एनिमल्स में अगर हम देख लें, एक हमारा था कैमल और एक होता है लाम्ब। लाम्ब और कैमल दोनों एक ही वैरायटी के, एक ही स्पीसीज के होते हैं, जिनसे हम क्या प्राप्त करते हैं भाई, हम क्या प्राप्त करते हैं, वुलन प्राप्त करते हैं ना। तो आप छोटी क्लास में एनसीईआरटी वाली जो बुक है तीसरी और चौथी क्लास में, तो लाम्ब नाम का एक जानवर होता है जो ऊंट की तरह ही हूबहू दिखता है, उससे क्या होता है, उसकी भी कोशिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो कभी भी आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए निम्न में से किस एनिमल्स में नहीं पाया जाता, तो आप याद रखिएगा ह्यूमन के ब्लड के आरबीसी में नहीं पाई जाती है, एनिमल्स में लाम्ब और कैमल होते हैं, और प्लांट में एक सेल होती है फ्लोएम की जिसको हम कहते हैं सीव कोशिकाएं, उसमें भी यह एब्सेंट होती हैं, ठीक है। ओके, क्लियर हुआ यहाँ तक सारी चीज़ें, ठीक। तो हमने केंद्रक के बारे में जो भी चीज़ें बताई एक बार हम रिवाइंड कर देते हैं। केंद्रक क्या होता है भाई, यह हमारी it consist of centre part of the, यह हमारे कोशिका के केंद्रक में मध्य में पाया जाता है, इसीलिए इसको केंद्रक नाम देते हैं, बीचों बीच पाया जाता है। दूसरा पॉइंट हमने लिखा है it is largest part of cell, यह हमारी कोशिका का सबसे बड़ा पार्ट होता है, दूसरा पॉइंट होगा। तीसरा हमने लिखा है यह इसमें it surrounded by the nucleus membrane, किससे घिरा होता है, इसके चारों तरफ न्यूक्लियस मेम्ब्रेन होती है जो अंदर होता है। मैंने आपको याद करिए प्रोकैरियोट यूकैरियोट के बारे में बताया था, तो ये एक यूकैरियोट सेल होती है जिसमें ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन पाई जाती है, बट प्रोकैरियोट में न्यूक्लियस मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है, वहाँ एब्सेंट होती है, याद रखिएगा ये पॉइंट। अगला हमने क्या बताया भाई, इसमें एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है अंदर, जिसको हम क्या नाम देते हैं, क्रोमेटिन देते हैं, जो आगे चल के क्या बनाता है, डीएनए और आरएनए, जो हमारे जेनेटिक मटेरियल होते हैं, ठीक है, जो हमारे जनरेशन या जेनेटिक के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो कौन बनाता है वो, क्रोमेटिन बनाता है, मैंने ये बताया। अगला पॉइंट हमने क्या बताया, इसके अंदर एक बीच में भी, न्यूक्लियस के बीच में भी एक सेंटर में छोटा सा पार्ट पाया जाता है, जिसको हमने क्या नाम दिया, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस कहा जाता है उसको। हिंदी में भी बच्चे आप लोग लिखेंगे न्यूक्लियोलस। तो न्यूक्लियस का काम क्या, न्यूक्लियोलस का काम क्या होता है, यहीं से हमारी जो है इनिशिएट होती है सेल डिवीजन, जो हमारा यहीं से इनिशिएट होता है। यानी सेल कैसे डिवीजन होती है, ये हमारी एक सेल है, इसको हमने ऐसे कट कर दिया तो यहाँ से एक सेल और बन गई हमारी, और यहाँ से भी एक सेल और बन गई, ठीक है बच्चे। तो इसको हम क्या नाम देते हैं, daughter cell, D A U G H T E R, daughter cell. और इसको क्या नाम देते हैं, पेरेंट सेल, पेरेंट सेल, ठीक है। यानी यह पुत्री कोशिकाएं और वह पेरेंट्स का मतलब आप समझ रहे हैं गार्जियन कोशिका, ठीक है। तो कौन बनाते ऐसे, इसी को हम क्या कहते हैं, सेल डिवीजन। जब हम न्यूक्लिक एसिड पढ़ाएंगे या सेल डिवीजन वाला टॉपिक पढ़ाएंगे तो आपको अच्छे से क्लियर कर देंगे कि सेल डिवीजन कैसे होता। आप इतना जानिए न्यूक्लियस का काम क्या होता है, सेल डिवीजन यहीं से इनिशिएट होता है, यानी यहीं से स्टार्ट होता है, ठीक है। सेल डिवीजन क्यों होता है, सेल डिवीजन इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो ऑर्गन है, पार्ट हैं, किससे बने होते हैं, सेल से। तो जो पहले की कोशिकाएं होती हैं वही बार बार डिवाइड होती हैं और बहुत सारी सेल बनती है, उसी सेल से टिश्यू बनते हैं और टिश्यू से हमारे ऑर्गन्स बनते हैं, ठीक, क्लियर हुआ। और इसमें हमने क्या बताया भाई, इसके अंदर एक फ्लूइड भरा होता है जिसको हम क्या कहते हैं भाई, जिसको हम नाम देते हैं न्यूक्लिक एसिड नाम देते हैं, या फिर न्यूक्लियर, या फिर क्या कहते हैं उसको हम लोग न्यूक्लियोप्लाज्मा कहते हैं, ठीक, उसी को कहते हैं, ठीक। तो इतने टाइप्स के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। दूसरी चीज़ हमने क्या बताई भाई, यह एब्सेंट किस में होता है, तो आरबीसी में हमेशा एब्सेंट होता है, डब्ल्यूबीसी में पाया जाता है, आरबीसी में हमेशा नहीं पाया जाता, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ से कई बार पूछा गया है डब्ल्यूबीसी और आरबीसी पे, आप लोग इसको स्टार बना के लिखिएगा, यह क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यानी आपसे पूछ लिया जाएगा ह्यूमंस की कौन सी सेल में जो है आरबीसी या केंद्रक नहीं पाया जाता। हमारी जो है, हमारे माउथ्स की अलग सेल होती हैं, हृदय की अलग सेल होती हैं, प्लेक्स की अलग सेल होती हैं, जितने भी हमारे ऑर्गन हैं सभी के सेल्स होती हैं। उसी तरह हमारे ब्लड में भी एक सेल होती है। ब्लड हमारा एक क्या कनेक्टिव टिश्यू है, यानी कनेक्टिव संयोजी ऊतक की तरह काम करता है। ये एक ऑर्गन है जिसमें बहुत से जो भी ऑर्गन है उसमें सेल्स होती हैं, तो उसमें सेल्स होती हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स पाई जाती हैं। आरबीसी में हमारा केंद्रक नहीं पाया जाता है, जबकि ये कंपलसरी है कि सभी सेल्स में केंद्रक पाया जाना चाहिए। चीज़ें क्लियर हुआ। दूसरा चीज़ आता है प्लांट सेल्स के बारे में बात करें। इसी तरह प्लांट्स के भी ढेर सारी ब्रांचेस होती हैं, बहुत सारे स्टेम्स होती हैं, रूट्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं। These are made up of the cells. किससे बनते हैं? सेल्स से बनते हैं। वही प्रोसेस होता है जो ह्यूमंस में होता है, वहाँ भी टिश्यू बनता है, यहाँ भी टिश्यू बनता है। तो क्या होता है भाई, वही चीज़ें होती है, बट वहाँ पर दो तरह की, दो ऐसी सेल होती है, एक जाइलम होती है, एक फ्लोएम होता है, जिनका काम क्या होता है, ट्रांसपोर्ट करना। जाइलम जो है वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है, फ्लोएम जो है फूड को ट्रांसपोर्ट करता है। और ये फ्लोएम में एक सेल होती है जिसको हम लोग सिव टैप सेल के नाम से जानते हैं। और इस सिव टैप सेल में क्या नहीं होता है मेरे बच्चों, क्या नहीं होता है सिव सेल में, यह हमारा केंद्रक वहाँ भी एब्सेंट होता है, ठीक है।
अब जो बचा हुआ पॉइंट है हमारा, एक एनिमल होता है जिसको हम कैमल कहते हैं या फिर लॉम्ब कहते हैं। लाम्ब और कैमल, ये क्वेश्चन कई बार मैंने देखा सीजीएल में और फिर पीछे पीसीएस की परीक्षाओं में पूछा जाएगा, किसके, किस जानवर के सेल में केंद्रक नहीं पाया जाता हो, तो आप कैमल को जरूर याद रखिएगा। लाम तो बात की बात है, लाम भी पूछा जाता है और केंद्रक भी, कैमल भी पूछा जाता है, ठीक। तो केंद्रक से इतने सारे टॉपिक, इतने सारे क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। एक चीज़ मैंने यहाँ बताना भूल ही गया, केंद्रक की खोज किसने की थी, तो उस आदमी का नाम है रॉबर्ट, रॉबर्ट ब्राउन। ब्राउन एक आदमी था भाई रॉबर्ट ब्राउन, जिसने ही केंद्रक को डिस्कवर किया था, ठीक है। ये भी आप लोग लिख लीजिएगा कि केंद्रक की खोज किसने की थी, तो रॉबर्ट ब्राउन की ने किया, जी ने किया था, ठीक। और इससे रिलेटेड इतने ही क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो, शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। फिर हम मिलेंगे नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, तब तक हमारे साथ बने रहेगा। पीवीआर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.